हार्ट अटेक के बहुत से कारण होते हैं और अक्सर आप लोग को पता भी है कि स्मोकिंग से, एक्सरसाइज ना करने से, बहुत ज़्यादा चिकना खाने से, चंग फूट खाने से, नमक ज़्यादा खाने से, मीठा ज़्यादा खाने से, हार्ट अटेक के रिस्क बढ़ जात तो इस कंडिशन को MI कहा जाता है जिसको हम आम भाश्चा में हार्ट अटेक क्या हार्ट अटेक के बाद मरीज की जान बचाए जा सकती है येस बिलकुल अगर आप हार्ट अटेक होते ही मरीज को दो गंटे के अंदर अस्पताल शिफ्ट कर देते हैं तो 95% या उससे भी जाद का सस्पेक्ट होता है इस मरीज को कहीं पे कॉर्णरी आर्टरी डिजीज तो नहीं है यानि के कॉर्णरी आर्टरी के अंदर कोई ब्लॉकश तो नहीं है तो एक प्रोसेजर किया जाता है जिसको हम एंजोग्राफी के नाम से जानते हैं एंजोग्राफी बड़ा सिंपल प् किया जाता है और फिर उसके तुरू एक catheter यानि कि शीत को इंसरेट किया जाता है इस आर्टरी के अंदर और फिर जो heart के coronary arteries है यानि कि जो arteries heart को supply करते हैं, उनको coronary artery यह और एक catheter तagn cancel पहुँचता है और इसी के साथ साथ एक sheath या एक guide wire भी चल रहा होता है अब इस guide wire को वापस निकाल लिया जाता है और फिर एक die इसमें inject की जाती है और जब die inject करते हैं तो उस समय एक fluoroscopy x-ray machine से इन images को देखा जाता है कि यह die कहां पे move हो रही है अगर die का flow free होता है कहीं पे narrowing नहीं आती है इसका मतलब angiography normal है लेकिन अगर कहीं पे इस तरीके का कोई blockage या artery का narrowing डिखता है it means कि यहां पे blockage हो गया है और इस artery के अंदर defect है यहां पे deposits हैं जो आगे blood को normally नहीं जाने दे रहे हैं और यह यह तो heart attack हो चुगा है या heart attack होने का खत्रा है लेकिन जैसे यहां पे डॉक्टर के blockage पता लगता है यह जरूरी हो जाता है कि इस blockage को खौल दिया जाए अधरवाई इससे मरीज की जान भी जा सकती है उसके लिए क्या किया जाता है फिर से जो guide wire था एक balloon के साथ insert किया जाता है और उस area तक पहुँचा जाता है जहां पे यह blockage है coronary artery के अंदर जब उस area पे balloon पहुँच जाता है इस balloon को inflate कर दिया जाता है जब balloon inflate होता है तो artery expand हो जाती है जिसकी वेसे blood का circulation normal हो जाता है या eye की तरफ flow करने लगता है और जिस organ में blood नहीं जा रहा था जिस पार्ट में blood नहीं जा रहाता है वहाँ पे blood की supply regain हो जाती है और मरीज की जान बच जाती है इस level तक जब हम balloon से artery को खोल देते हैं तो इसको balloon angioplastic का जाता है लेकिन generally balloon angioplastic के बाद भी ये risk बना रहता है कि ये artery के वापिस ना आ जाए और फिर से narrowing ना हो जाए तो फिर से ये blockage ना हो उसके लिए यहाँ पे एक stent प्लेस करना ज़रूरी हो जाता है इस stent metal के बने होते हैं ये drug eluting and non drug eluting category में आता है generally जो drug eluting stents हैं उनको बहतर माना जाता है और उनको preference दिया जाता है तो फिर से इस guide wire को वापिस लेके इसके उपर जो balloon था balloon के उपर ये stent लेके जाया जाता है साथ में और फिर से उसी area तक जाया जाता है जहां पर अभी हमने balloon angioplasty की थी और जब ये stent ही कुछ जगा पहुँच जाता है तो फिर से balloon को inflate कर देता है और जब ये balloon inflate होता है तो उसके साथ साथ जो stent है वो भी expand हो जाता है और जब ये expand हो जाता है तो ये arteries के साथ चिपक जाता है और फिर balloon को deflate करके इस guide wire को वापिस निकाल लिया जाता है अगले कुछ घंटों तक जो sheet है वो लगी रहती है फिर उसको भी remove कर देता है और एक pressure bandage से जो आपका यहाँ पी needle जहां से डाली थी चाहे वो radial से डाली हो एफिमोरल से वो आप एक pressure bandage कर दिया जाता है और अगर angiography है तो मरीज day care में यानि कि दिन के दिन घर जा सकता है लेकिन angioplasty में मरीज को overnight stay कम से कम करने की जूरोत पड़ती है इस तरीके से मरीज की जान बच जाती है safe procedure है और 99% cases में यह successful माना जाता है तो मुझे उमीद है आपको यह वीडियो अच्छा लगा होगा जानकारी भारा लगा होगा और अगर वाकई आपको यह informative वीडियो लगा तो इसको जादे जादे शेयर करें widely शेयर कर ले जादे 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 लोगों को इसका फायदा मिले और अगर आप चैनल पे पहली बारा हैं तो चैनल को subscribe जरूर कर ले बाल एकन का बटन भी दबा ले तो इस तरह की सारे informative वीडियो आपको समय पे बिलते रहे, thank you